आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और चटपटा सा नाश्ता, जिसे हम गेहूं के आटे और आलू से बना करके रेडी करेंगे। इसे बनाना बहुत आसान है, इसे मुश्किल से मुश्किल आप पाँच मिनट में बना करके रेडी कर सकते हैं। छोटी मोटी भूख लगे या फिर चाय के साथ कुछ चटपटा खाने का मन हो तो इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगा करके रेडी करेंगे। तो मैं यहाँ एक मिक्सिंग बाउल में ले रही हूँ आधा कप गेहूं का आटा। आपको जितना बनाना है उसके हिसाब से आप गेहूं का आटा ले। दो चम्मच के करीब बारीक वाली सूजी ली हूँ ताकि नाश्ता जो है खस्ता और क्रिस्पी बने। एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। सभी चीज़ों को बिना पानी डाले हुए एक बार हाथों से इस तरीके से रब करते हुए मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। जैसे ही सभी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी, इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका मीडियम सॉफ्ट आटा लगा करके रेडी करेंगे। ज़्यादा सख्त आटा ना लगाए, मीडियम सॉफ्ट आटा लगाएंगे क्योंकि इसमें हम सूजी इस्तेमाल किए हुए हैं, इसीलिए सूजी फूल जाएगा तो आटा अपने आप थोड़ा सा सख्त हो जाएगा। अब आटा गूँथने के बाद इसे दस मिनट के लिए आप रेस्ट पे छोड़ दें। अब इधर एक मिक्सिंग बाउल में मैं तीन कच्चे आलू को इस तरीके से पतले पतले और लंबे स्लाइस में काट करके रेडी की हूँ। आपको भी आलू को बिल्कुल इसी तरीके से काट के रेडी करना है। और देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। मैं इसे सूती के कपड़े में डाल के अच्छे तरीके से पोंछ ली हूँ। अब इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को इस तरीके से लंबे स्लाइस में मैं काट के डाल रही हूँ। तीखे के लिए चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक कट करके डाली हूँ। अब इसमें बिना कुछ डाले इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे ताकि प्याज के जो लच्छे हैं अच्छे तरीके से खुल जाए, यानी कि प्याज के लच्छे को हमें अच्छे तरीके से खोल लेना है। तो आप ये प्रोसेस प्याज को काटने के बाद भी कर सकते हैं। मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा अजवाइन, तो अजवाइन को आप हाथों से क्रश करके डालें। अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा जीरा। जीरा डालने से इस नाश्ते का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आधा चम्मच के करीब मैं यहाँ डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो काली मिर्च को दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डाली हूँ आधी चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च। अगर आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच करीब भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच करीब धनिया का पाउडर डाल रही हूँ। अब फ्रेश कटा हुआ यहाँ हरा धनिया डाल दूँगी, नमक डाल दूँगी टेस्ट के अनुसार। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चम्मच करीब सफ़ेद तिल। अगर आपको सफ़ेद तिल खाना पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। नाश्ते में अच्छा क्रंच आए इसके लिए मैं यहाँ सफ़ेद तिल का इस्तेमाल की हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी तीन चम्मच करीब बेसन। अभी मैं यहाँ और बेसन डालूंगी। अगर कप से आप बेसन का मेजरमेंट करेंगे तो आपको यहाँ आधा कप बेसन लगेगा। थोड़ा थोड़ा सा मैं यहाँ बेसन डालती जाऊँगी और इसको मिक्स करते जाऊँगी। तो देखिए मैं इसे बड़ा मिक्सिंग बाउल में निकाल ली हूँ क्योंकि मुझे मिक्स करने में दिक्कत आ रही थी। अब मैं इसमें डाल दी हूँ फिर से एक चम्मच के करीब बेसन, क्योंकि बेसन मुझे कम लग रहा था। तो पूरा कप से मैं यहाँ आधा कप बेसन का इस्तेमाल करूँगी। हमें यहाँ बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, बिना पानी डाले हुए इसे अच्छे तरीके से आप मिक्स करें। तो देखिए मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर ली हूँ। अब इसे पाँच मिनट के लिए हम जैसे ही रेस्ट पर रखेंगे ये बैटर अपने आप गीला हो जाएगा।
इधर देखिए दस मिनट हो चुका है और आटा अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो बस इससे हम एक लोई बना लेंगे, जिस तरीके से घर में रोटी बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से लोई बना करके रेडी कर लेंगे। और बस जिस तरीके से हम घर में रोटियां बनाते हैं उतना छोटा हम इसे बेल करके रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो बड़ा या छोटा जिस भी तरीके से आप बेल पाएँ उस तरीके से आप इसे बेल करके रेडी कर लें। और हाँ, इसे एकदम रोटी के जैसा पतला ना बेले, थोड़ा सा मोटा रखें। और आपको जितना बड़ा या छोटा नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से आप एक गिलास ले लें और गिलास की मदद से इतनी छोटी छोटी सी पूड़ियाँ काट करके हम रेडी करेंगे। और थिकनेस देख लीजिए, बस इतना ही मोटा आपको बेल करके रेडी करना है। इस पूड़ियों को हमें बस दो मिनट के लिए पकाना होगा। तो इसके लिए मैं यहाँ गैस पे पैन रखी हूँ, आप तवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही पैन अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम हाई करते हुए बस हम इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। बिल्कुल हमें रोटी के जैसा नहीं पकाना है, बस इसे फिफ्टी परसेंट हमें इसे अच्छे तरीके से पका करके रेडी कर लेना है। बस हमें फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। और देखिए रोटियाँ जो है यानी कि छोटी छोटी पूड़ियाँ अच्छे तरीके से फूल गई है। तो बस हम सारे पूड़ियों को इसी तरीके से थाली में निकाल लेंगे और पूड़ियों को अच्छे तरीके से आप ठंडा कर लें। इधर आप देखें बेसन का जो बैटर है ये देखिए पहले से कितना ज़्यादा गीला हो चुका है, लेकिन ये अभी भी थोड़ा सा सख्त है। तो मैं इसमें थोड़ा सा यानी कि एक चम्मच के करीब पानी डालूंगी और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। हम इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस एक चम्मच पानी डालें और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दें। अब हम नाश्ता बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए एक पूड़ी ले लें और देखिए पूड़ी अच्छे तरीके से भी नहीं पका है। और बस एक पूड़ी लेते हुए इसके ऊपर हम आलू प्याज का जो बैटर है इसे अच्छे तरीके से हम कोट कर लेंगे। हमें ये दोनों तरफ लगाना है, लेकिन सबसे पहले आपको एक बार में जितना फ्राई करना है उतना ही ले और उसके ऊपर अच्छे तरीके से आलू और प्याज के बैटर को लगा ले। एक साइड लगा ले और जब हम इसे फ्राई करेंगे तो दूसरे साइड भी हम इसे लगा करके ही फ्राई करेंगे। देखिए मैं यहाँ चार पूड़ी के ऊपर इसे अच्छे तरीके से लगा ली हूँ और देखिए एक ही साइड लगाई हूँ, एक साइड अभी बाकी है। जब हम इसे फ्राई करेंगे तो एक साइड लगा करके हम फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करने के लिए हम मैं यहाँ गैस पर रखी हूँ कढ़ाई और उसमें डाल दी हूँ थोड़ा सा तेल। जैसे ही तेल गर्म हो रहा है एक पूड़ी ले लेंगे और एक पूड़ी के ऊपर हम अच्छे तरीके से प्याज और आलू का जो बेसन बेसन वाला जो बैटर है इसको अच्छे तरीके से हम कोट कर देंगे। एकदम पतला कोटिंग करें, ज़्यादा मोटा ना रखें, क्योंकि जो हम बीच में पूरी डाले हैं ना, पूरी फ्राई करते समय फूलेगा, इसलिए एकदम पतला सा कोट करके हम रेडी करेंगे। बस सारे नाश्ते को अच्छे तरीके से जब तेल गर्म हो जाए तो एक एक करते हुए हम इसे कढ़ाई में डाल देंगे। याद रहे कि जैसे ही तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए इसे डालने के बाद यानी कि नाश्ता को तेल में डालने के बाद गैस का फ्लेम आप मीडियम कर दें, ताकि गेहूं का आटा का जो हम पूड़ी इस्तेमाल किए हैं वो भी अच्छे तरीके से पक जाए। और हम यहाँ कच्चे आलू का इस्तेमाल किए हैं, इसीलिए गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इसे हम अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे ताकि आलू भी अच्छे तरीके से पक जाए। और देखिए नाश्ता कितना अच्छे तरीके से फ्राई हो रहा है, बिल्कुल भी ये तेल में जाके खुलता नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो जाता है। अगर कभी भी आपको पकौड़ी, कचौड़ी, समोसा खाने की इच्छा हो तो एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप शाम के चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और देखिए नाश्ता का आप एक बार थिकनेस देखिए, ये कितना मोटा मोटा हो चुका है। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आप प्याज और यानी कि बेसन के जब कोटिंग करें तो बहुत पतला सा कोटिंग करें, ज़्यादा मोटा ना लगाएँ। और देखिए अच्छे तरीके से जब नाश्ता फ्राई हो जाएगा तो मैं इसे निकाल लूँगी और इसी तेल में बचे हुए सारे नाश्ते को मैं फ्राई करके रेडी कर लूँगी।
देखिए, मैं इसी तरीके से सारे नाश्ते को फ्राई करके रेडी कर ली हूँ। अक्सर हम बाज़ार से समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी खरीद के लेके आते हैं, जो कि हेल्दी नहीं होता है। तो आप घर में ही बनाएं और खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।